क्रिकेट के महाकुंभ कहे जाने वाले T20 world cup का आगाज बहुत ही जल्द होने वाला है, जिसका आपको बेसब्री से इंतजार होगा। लेकिन t20 world cup 2024 से पहले icc ने सभी टीमों को तगड़ा झटका दिया है। दरअसल icc ने t20 world cup के लिए पांच नए नियम लागू किए हैं, जिसके बाद सभी कप्तानों की टेंशन बढ़ गई है। t20 world cup 2024 का आगाज जून में होने जा रहा है, जिसकी मेजबानी वेस्ट इंडीज और अमेरिका में होना है, जहां बारिश की संभावना ज्यादा होती है। ऐसे में icc ने नए नियम लागू करके कप्तानों की टेंशन बढ़ाई है। भारत को अपना पहला मुकाबला 5 जून को आयरलैंड के खिलाफ खेलना है। इससे पहले क्रिकेट में ऐसे नियम देखने को नहीं मिला। तो चलिए जानते हैं icc के पांच नए नियम। तो पहला जो बड़ा नियम लागू हुआ है वह है स्टॉप क्लॉक का। स्टॉप क्लॉक का मतलब गेंदबाजी वाली टीम को पहले ओवर के बाद दूसरा ओवर 60 सेकंड के अंदर शुरू करना होगा। मतलब एक ओवर खत्म होने के बाद दूसरा ओवर शुरू करने के लिए आपको 60 सेकंड का टाइम मिलेगा। अगर ऐसा नहीं हो पाता है तो ये गलती अगर एक बार किया जाए तो छोड़ दिया जाएगा, दूसरी बार भी छोड़ दिया जाएगा, लेकिन तीसरी बार आप पर पाँच रन का जुर्माना लगेगा। अगर बैटिंग टीम का स्कोर पचास है तो पचपन हो जाएगा। और ये क्रिकेट इतिहास में पहली बार होगा कि आपको हर समय अपनी घड़ी का कांटा देखना होगा। ये है पहला नियम। अब चलते हैं दूसरे नियम की तरफ, जो है तीन घंटे दस मिनट के अंदर आपको मैच खत्म करना होगा। icc इस बार सख्त है। अभी आपने ipl के कुछ मैच देखा होगा जो चार घंटे चले हैं, मतलब सात तीस पर मैच शुरू हुआ और मैच ग्यारह तीस तक चला, जो काफी है। मैच में आठ जो है दस या पंद्रह मिनट का होता है, यानी टी ट्वेंटी का मैच जो चालीस ओवर का होता है वो लगभग चार घंटे तक चल रहा है, जो बहुत बड़ा इशू है, जिसे icc ने कंट्रोल करने का फैसला किया है। तो ऐसे में आपको तीन घंटे और दस मिनट में मैच खत्म करना ही होगा। अगर नहीं कर पाओगे तो आपको लास्ट के ओवरों में एक कम फील्डर बाउंड्री रोक पर रखना होगा। एक इनिंग जो होगी एक घंटा पच्चीस मिनट की होगी। इनिंग ब्रेक आपका बीस मिनट का होगा, जो इस बार icc ने लागू किया है। अब आगे बढ़ते हैं। तीसरा नियम जो है वो है पहले सेमीफाइनल और फाइनल के लिए Riserve Day, यानी कि जो पहला सेमीफाइनल और फाइनल खेला जाएगा उसके लिए Riserve Day रखा गया है। Riserve Day मतलब मैच वाले दिन अगर किसी कारण मैच नहीं हो पाता है तो अगले दिन मैच खेला जाएगा, लेकिन दूसरे सेमीफाइनल के लिए Riserve Day नहीं रखा है, क्योंकि दूसरे सेमीफाइनल और फाइनल के बीच मात्र एक दिन का समय है, इसलिए दूसरे सेमीफाइनल के लिए Riserve Day नहीं बल्कि चार घंटे एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा। मतलब मैच अगर भारतीय समय के अनुसार आठ बजे शुरू होगा तो ग्यारह बज के दस मिनट तक मैच चलेगा। अगर बारिश या किसी कारण मैच रुकता है तो मैच खेलने के लिए चार घंटे और मिलेंगे, मतलब सुबह के तीन बजे तक मैच होगा। तो ये था तीसरा नियम जो पहले सेमीफाइनल और फाइनल के लिए Riserve Day है और दूसरे सेमीफाइनल के लिए चार घंटे एक्स्ट्रा टाइम। अब आगे बढ़ते हैं। मैच टाई तो Super Over से होगा फैसला। जी हाँ, एक बार फिर icc इसी फैसले के साथ आई है। जैसा कि आप सभी को मालूम ही होगा, Super Over में दोनों टीमों को छह छह बॉल खेलना होगा, दो विकेट मिलेंगे, जो ज्यादा रन बनाएगा वो टीम जीतेगी। पिछली बार icc ओडी वर्ल्ड कप में इंग्लैंड Super Over में बाउंड्री काउंट से जीती थी, वहां लगातार Super Over होते गए थे। तो इस बार भी कोई चेंजेस के बिना Super Over ही जारी रहेगा।
अब आगे बढ़ते हैं, मैच में बारिश हुई तो DLS से निकलेगा नतीजा। जी हाँ, हम सब जानते हैं कि अमेरिका और वेस्ट इंडीज में बारिश बड़ा इशू होती है। हमने हमेशा से देखा है कि इंडिया वेस्ट इंडीज से जब भी सीरीज खेलने जाती है तो इंडिया के कई सारे मैच बारिश के कारण धुल जाते हैं, और अगर ऐसा होता है तो एक बार फिर DLS सिस्टम नजर आएगा। आपको बता दूं, ग्रुप स्टेज के मुकाबलों में यह नियम तभी लगाया जाएगा जब दोनों टीमें पाँच पाँच ओवर का मुकाबला खेल चुकी होंगी। उसके बाद सुपर एट के मुकाबलों में भी यही नियम रहेगा। अगर 4.5 ओवर का भी खेल हुआ होगा तो नतीजा नहीं निकलेगा, दोनों टीमों को पाँच पाँच ओवर खेलना जरूरी। वहीं अगर नॉकआउट के मुकाबलों में ऐसा होता है तो DLS का नतीजा तभी आएगा जब दोनों टीमें दस दस ओवर खेल चुकी होंगी। अगर 9.5 ओवर भी मैच हुआ होगा तो नतीजा नहीं निकलेगा। तो ये थे icc के पांच नए नियम जो t20world cup में नजर आएगा। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए।